हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? जैसे कि आपको पता है आपका अकाउंट असिस्टेंट का एग्ज़ाम ओवर हो गया है। बड़े से स्टूडेंट्स कंफ्यूज है कि हमारा आएगा वन एट एट नाइन, उसमें जॉब हमारी लगेगी कि नहीं लगेगी। तो उसे अभी आप साइड पे रख दीजिए, आप आगे भी इसके लिए प्रिपेयर करते रहिए, जो आगे आपके एग्ज़ाम आ रहे हैं उनको पकड़िए। ज़रूरी नहीं है कि आप सभी की उसमें जॉब लगे। ऑब्वियसली बात है, about one lakh ninety thousand form fill हुए और वन लाख सिक्सटी थाउजेंड ने पेपर दिया, और उसमें से सिर्फ और सिर्फ एटीन हंड्रेड नाइन्टी पोस्ट ही प्रोवाइडेड है। तो जो बाकी बच जाते हैं अबाउट वन लाख फिफ्टी एट थाउजेंड, तो उन्हें तो और कहीं आगे के लिए सोचना होगा ना। तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है, आगे और भी अपॉर्चुनिटीज आएंगी, सेकंड फेज भी आएगा। बस ये है कि अब आपने रुकना नहीं है। अब इसलिए उसी चीज़ को बरकरार रखने के लिए आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं बता रहा हूं आपको। जैसे पता है आपका ट्वेंटी फाइव से एग्ज़ाम है जेके बैंक पीओ का, आप सभी में बहुत से स्टूडेंट्स ने फॉर्म भरा होगा, तो उसके लिए मैं क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूँ। पॉसिबल तो नहीं है कि इन टेन टू फिफ्टीन डेज में मैं आपका सारा सिलेबस कंप्लीट करा दूं, तो इसलिए हमने इस पर मेन फोकस कुछ टॉपिक्स पे रखा है जो ज-, सबसे ज़्यादा मार्क्स कंटेन करते हैं, और साथ में आपको टेलीग्राम में क्वेश्चंस प्रोवाइड कर दिए जाएंगे जहाँ पे आप उसकी प्रॉपर प्रैक्टिस करते रहिए। तो चलो पहले हम डिस्कस करते हैं सिलेबस के बारे में। पहले बात कर लेते हैं आपके एग्जामिनेशन का स्ट्रक्चर, टॉपिक कौन सा आएगा तो आप सभी को ये पता होगा, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। ये है एक इंग्लिश, फिर सेकंड आता है क्वांट एंड रीजनिंग, ठीक है। तो इंग्लिश के तीस क्वेश्चन होते हैं, क्वांट के थर्टी फाइव और रीजनिंग के थर्टी फाइव, जिसके लिए हर एक सेक्शन के लिए आपको प्रोवाइडेड है ट्वेंटी मिनट्स, ठीक है। हर एक सेक्शन के लिए ट्वेंटी मिनट्स प्रोवाइडेड है। आपका ये नहीं है कि आपका रीजनिंग पहले बीस मिनट में जल्दी खत्म हो जाता है, आप आगे स्किप कर लेते हो, ऐसा कुछ नहीं है। आपने प्रॉपर ट्वेंटी मिनट्स देने हैं रीजनिंग एबिलिटी को, जिसके थर्टी फाइव क्वेश्चन है। तो इसमें हम आगे बात भी करेंगे कि क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए, क्या मतलब इसका आसपास किसके कट ऑफ रहेगा। इसका आप पहले ही एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कितना कट ऑफ रहेगा, इसमें इतना कंपटीशन भी नहीं रहेगा, ऑब्वियसली बात है, फॉर्म फील्ड भी कम ही है। तो अब आपने इसमें थोड़ा स्मार्ट वर्क से कैसे काम करना है, देखिए इंग्लिश सेक्शन है आपकी बीस मिनट की, जिसमें आपके तीस क्वेश्चन होंगे। इसमें टाइम का इतना इशू नहीं आता इंग्लिश सेक्शन में, जिसको आता होता है इंग्लिश में आपके एरर डिटेक्शन वगैरह, पैरा जंबल्स वगैरह आ जाते हैं, उन सभी को आपने आगे डिस करना होता है। इस चीज़ के लिए यही है कि आप न्यूज़पेपर प्रॉपर रीडिंग कीजिए, आपकी वोकेबलरी को आप ऊपर वर्क कीजिए, आपका ये सेक्शन आसानी से क्लियर हो जाएगी। इसमें आप टारगेट रखिए कि अगर तीस क्वेश्चन है, इसमें अगर आप एक्यूरेसी के साथ ट्वेंटी टू भी अगर आप लाएं तो बड़ा अच्छा स्कोर रहेगा, क्योंकि पीओ का कट ऑफ अराउंड फिफ्टी फाइव, ये भी शायद से मैं ज़्यादा कह दूं, इतना ही रहेगा। लास्ट टाइम आपको पता कितना गया है, तो उस हिसाब से अगर होल डिवीजन होल आपकी J and K UT wise निकाला जाए तो 55 तक ही रहेगा कट ऑफ। सेकंड है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के भी 35 क्वेश्चन आपको पता है जो आपने 20 क्वेश्चन में करने हैं। ये पॉसिबल तो नहीं हो पाता कि आप 35 के 35 अटेम्प्ट कर सकें, लेकिन इसमें आपने क्या करना है, अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स ढूंढने हैं और कोशिश करना है सिर्फ और सिर्फ विद एक्यूरेसी आपने इसमें 20 टू 25 ही टच करें, ठीक है। विद एक्यूरेसी 20 टू 25 उन्हीं टॉपिक्स को पकड़ें। जैसे फॉर एग्जांपल इसमें डीआई की सबसे ज्यादा महत्व होता है कि डीआई के सबसे ज्यादा क्वेश्चन आएंगे, अबाउट 15 टू 20 आप कह सकते हो। तो अगर आप उसी पे प्रॉपर फोकस करोगे तो 15 से 20 क्वेश्चन आप अगर उधर से प्रॉपर टारगेट करें और आगे जो थोड़े से ऑप्शंस बच जाते हैं क्वेश्चंस करने के, जैसे सिंप्लीफिकेशन के हो गए, उन्हें आसानी हो जाएगी आपको इसमें भी 20 टू 25 टारगेट करने में। देखो 22 नंबर इधर, अगर आप 20 भी इधर लाते हो तो 42 इधर ही हो जाते हैं। वैसे क्वांट में थोड़ा कम ही आप कर सकते हो क्योंकि क्वांटिटेटिव थोड़ा सा लेंथी हो जाता है। अब बात करते हैं रीजनिंग। रीजनिंग में आपने सबसे ज्यादा टारगेट करना है PUZZLES पर, जिसकी क्लासेस मैं आपकी कल से या आज से ही कोशिश करूंगा स्टार्ट करूं, जो आपको डेली बेसिस पे प्रोवाइड किए जाए। बैंकिंग एग्जाम की सबसे बड़ी खासियत यह है कि जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतनी कम है। प्रॉपर प्रैक्टिस कीजिए। मैं आपको टेलीग्राम पे क्वेश्चंस प्रोवाइड किया करूंगा, आप टाइमर पुट कीजिए, आप उन PUZZLES को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, साथ में आपको आंसर भी प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। देखिए कि आपका कितना टाइम लग रहा है। मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपने कोशिश करना है एक पजल को फाइव मिनट्स, मैक्सिमम कह रहा हूं मैं, फाइव मिनट से ज्यादा नहीं। अगर आपके पास तीन पजल आ जाती है तो पंद्रह मिनट उधर लग गए, बाकी आपके जो बाकी ऑप्शंस आ जाते हैं जैसे सिलॉगिज्म, इनइक्वालिटी, इन क्वेश्चंस पे आप टारगेट कीजिए। इसमें भी आपको 20 टू 25 आप टारगेट कीजिए रीजनिंग एबिलिटी में, तो आपका काम बन गया। हमने ज्यादा मार्क्स लाने की नहीं सोचनी इसमें। इसमें आपने स्मार्ट वर्क के साथ कैसे काम करना है। इंग्लिश में आप सोचिए कि मैंने 30 क्वेश्चन में से अगर मैं 22 भी एक्यूरेट करके आऊं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में अगर 20 कर दूं और रीजनिंग एबिलिटी में 25, रीजनिंग में आप कर सकते हो अगर आपको प्रॉपर ट्रिक्स पता हो, अगर आपको पता चल जाए कि अगर आपकी जो PUZZLES में है स्पीड इंक्रीज हो जाए, जो हम कल से ही स्टार्ट करने वाले हैं, आपको हर हर टाइप की मैं PUZZLES ट्राई करूंगा आपको प्रोवाइड करने की विद आंसर्स, और आपकी प्रैक्टिस के लिए टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। उसमें अगर आप 25 मार्क्स ले जाओ तो आपका बहुत अच्छा स्कोर रहेगा। आप जैसे देख सकते हो 22 प्लस ट्वेंटी आपका 42, 42 प्लस 25 67। तो मैं कह रहा हूं कट ऑफ अराउंड 55 रहने वाला है।
तो आपका 67 भी बड़ा अच्छा स्कोर रहेगा अगर आप इस स्ट्रेटेजी के साथ पढ़े। अब मैं बात कर लेता हूँ रीजनिंग के सिलेबस के बारे में, ठीक है। बाकी आपको क्वांट का सिलेबस तो पता है, ऐसे ऑब्वियस ही बात है, टाइम बचा है कम, तो मैं क्वांट सेक्शन को पकड़ नहीं सकूंगा। रीजनिंग का मैं कोशिश करूंगा PUZZLES पे सबसे ज़्यादा फोकस की जाए, उसके बाद आपको इनइक्वालिटी के भी प्रॉपर ट्रिक बता दी जाए, जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ max, maximum to maximum one minute में फाइव क्वेश्चन कर लोगे आप इनइक्वालिटी के। वो आप में से बहुतों को पता भी हो, होगी वो ट्रिक। फिर सिलॉगिज्म आप समझिए, बाकी जो आपके थ्री टू फोर मिनट्स बचते हैं आप उन पे टारगेट कीजिए। तो चलो पहले बात करते हैं रीजनिंग की सिलेबस के बाद। तो ये आपका रीजनिंग का सिलेबस, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज होता है। सबसे पहले आप सभी को पता होगा उधर सीरीज दी होती है सिंपल, बीच में न्यूमेरिक सीरीज भी होती है, अल्फाबेटिक्स भी होते हैं। फिर उधर से आपको क्वेश्चन आ जाते हैं कि अगर हम ये डिडक्ट कर दें या सिंबल्स भी होते हैं इसमें, तो इसमें क्या ये नंबर आएगा। फिर आता है कोडिंग डिकोडिंग। फिर आपने टारगेट करना है इनइक्वालिटी के, जिसके पांच क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं, फोर टू फाइव रहते हैं, लेकिन कोडेड भी आती है आजकल, तो उसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लगता है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम, आप एक मिनट के बजाय दो मिनट लग जाएंगे इसमें, ठीक है। फिर सिलॉगिज्म आता है, सिलॉगिज्म के बाद ब्लड रिलेशन, बड़े से स्टूडेंट्स का स्ट्रॉन्ग पॉइंट ब्लड रिलेशन भी होता है, ठीक है, तो आप इस पे भी फोकस कर सकते हो। फिर बात करते हैं PUZZLES एंड सिटिंग अरेंजमेंट, इस चीज को आपने पकड़ना है। This is the most important topic, the most inseparable part of आप कह सकते हो रीजनिंग का सिलेबस है ये, क्योंकि इसमें आपका रहेगा फिफ्टीन टू ट्वेंटी मार्क्स की ये। अगर आप इस पे काम करेंगे इन पंद्रह दिनों में, मैं कहूँगा आपका बड़ा अच्छा स्कोर रहेगा। साथ साथ आप सिलॉगिज्म और इनइक्वालिटी को पकड़ लें, ठीक है। उसके बाद डायरेक्शन टेस्ट भी आता है, ये भी इजी टॉपिक होता है, ये भी मैं कराने की कोशिश करूंगा। तो आज के लिए मैं इतना ही बता रहा हूं आपको, बस मैंने ANNOUNCEMENT करनी थी। और साथ में बड़े से स्टूडेंट्स कहते हैं सर मॉक टेस्ट आप प्रोवाइड करते हैं, तो मैं बता दूं हमारी ओर से कोई मॉक टेस्ट नहीं है, लेकिन अगर आपको कोई मॉक टेस्ट में सजेशन दूं तो आप कर सकते हैं कि आपको बड़े से मॉक टेस्ट फ्री अवेलेबल भी होते हैं। अगर आप हर एक साइट का एक एक भी मॉक टेस्ट, अगर आप हर एक साइट का एक एक मॉक टेस्ट भी फ्री वाला यूज़ करें तो आप आसानी से कर सकते हो। मैं यही सजेशन दूंगा। इसमें हमें प्रॉपर प्रैक्टिस चाहिए होती है, आगे आपकी मर्जी है, आप पेड पे भी जा सकते हो। पेड में ऑब्वियस ही बात है पैसे खर्चोगे तो थोड़ी ज़्यादा फैसिलिटी मिलेगी, ऑब्वियस ही बात है, मैं वही कहूँगा। तो ये मैं आप सब पे छोड़ता हूँ, अगर कोई पैसे खर्च सकता है वो खर्चे, लेकिन जिनकी इकोनॉमिक स्ट्रेंथ थोड़ी कम है तो मैं उन्हें सजेशन दूंगा फ्री मॉक टेस्ट आपको बड़ी साइट्स पे अवेलेबल है, आप उधर भी अपने आप को ट्राई कर सकते हैं। किसी से आप अपने आप को इंफीरियर ना समझे, उधर भी आप अपने आप को टेस्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं guys. Thank you, have a good day and enjoy day guys.